Hello friends, welcome back to my channel pregnancy care and advice. Doston, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Early Pregnancy के सिम्टम्स क्या होते हैं और घर पर ही हम कैसे पता लगाएं कि हम प्रेग्नेंट हैं या फिर नहीं, क्योंकि अगर आप शुरुआत से ही इन सिम्टम्स का ध्यान नहीं रखती हैं तो आगे आपको कंसीव करने में प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको Early Pregnancy के सारे सिम्टम्स बताऊंगी, तो जानने के लिए वीडियो को जरूर देखिए अंत तक बिना स्किप किए। और अगर चैनल पर नए हैं तो मेरे इस channel pregnancy care and advice को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपसे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिस ना हो और आपकी Pregnancy एक हेल्दी Pregnancy बन सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, Pregnancy का हर एक पल प्रेग्नेंट महिला के लिए बहुत ही खास होता है और Pregnancy के early symptoms को समझना हर महिला के लिए बहुत ही जरूरी है, जिसके लिए आपको अपनी बॉडी में होने वाले बदलावों को फील करना होगा। आइए अब जान लेते हैं Pregnancy के पहले हफ्ते में होने वाले सिम्टम्स के बारे में, जैसे कि पीरियड्स का ना आना। वैसे पीरियड्स का ना आना Pregnancy का सबसे इम्पोर्टेंट सिम्टम माना जाता है। इसके अलावा Pregnancy के दौरान होने वाले हार्मोनल चेंजेस से डाइजेस्टिव सिस्टम पर भी प्रभाव पड़ता है। इसकी वजह से आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि आपको कब्ज की समस्या रह सकती है। कुछ महिलाओं को Pregnancy के पहले हफ्ते में कोई भी सिम्टम्स दिखाई नहीं देते हैं। वहीं कुछ महिलाओं को थकान महसूस होने लगती है, ब्रेस्ट को छूने पर उन्हें दर्द महसूस होने लगता है, उनको शरीर में जकड़न महसूस होने लगती है। Pregnancy के शुरुआती लक्षणों में जी मचलाना, उल्टी होना, फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन का बढ़ जाना, ये सभी शामिल होते हैं। इसके अलावा कंसीव करने पर महिला को थकान की शिकायत ज्यादा रहती है। इसके अलावा कुछ महिलाओं में सर दर्द के साथ साथ शुरुआत में ही पैरों में सूजन होना भी दिखाई देता है। इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग Pregnancy का एक शुरुआती लक्षण ही माना जाता है। इसमें आपको हल्की हल्की ब्लीडिंग होती है, जिसमें आपको ब्राउनिश या फिर पिंकिश स्पॉटिंग हो सकती है। ये कुछ घंटों या फिर कुछ दिनों तक भी हो सकती है। ये जो सिम्टम्स हैं ये आपको जब एम्ब्रियो आपके यूट्रस की वॉल पर चिपक जाता है उसके बाद फील होने लगते हैं। इसके साथ ही महिलाओं को इस दौरान पेट के निचले हिस्से में, पेल्विक एरिया में और कमर के नीचे के हिस्से में भी जकड़न महसूस हो सकती है। इसमें आपको खिंचाव जैसा फील होने लगता है। कुछ महिलाओं को जकड़न के साथ साथ थोड़ा अनकंफर्ट भी फील होने लगता है। इस समय आपको यूट्रस में खिंचाव फील होने लगता है और इसकी वजह से आपकी कमर और आपके पेट में भी दर्द होने लगता है। इसके साथ ही हार्मोन्स का लेवल कम ज्यादा होने के कारण आपके पेट में फुलाव महसूस हो सकता है। इसके अलावा फर्स्ट वीक में आपको पीरियड्स के जैसे मूड स्विंग भी हो सकता है। साथ ही Pregnancy के दौरान ब्रेस्ट में भी चेंजेस नजर आते हैं। दूसरे या फिर तीसरे वीक से आपको अपने ब्रेस्ट में सूजन या फिर कड़कपन महसूस होने लगेगा और शरीर में हार्मोनल चेंजेस की वजह से स्किन का कलर भी चेंज होने लगता है। Pregnancy के शुरुआती सिम्टम्स पीरियड जैसे ही होते हैं, इसलिए Pregnancy के फर्स्ट वीक में कई महिलाओं को ये पता ही नहीं चल पाता है कि वो प्रेग्नेंट हैं या फिर नहीं। Pregnancy के समय प्रेग्नेंट महिलाओं के मुंह का स्वाद कड़वा हो जाता है। ऐसे में उन्हें सिर्फ खट्टी चीजों का ही स्वाद पसंद आता है। आपके चेहरे पर अचानक से एक्ने आ सकते हैं।
इन सारे सिम्टम्स को ध्यान में रखकर आप अपने डाइट को अच्छे से फॉलो करें। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं, हरी सब्जियां, फल, अनाज और दालों को अपनी डाइट में शामिल करें। साथ ही विटामिन सी वाले फलों को भी खाएं ताकि आपको बाद में कोई कॉम्प्लिकेशंस ना आए, ताकि आपका होने वाला बच्चा और आप दोनों ही हेल्दी रहें। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।